Welcome back to Prep Easy Biology class eleven students. आज के वीडियो सेशन में हम डिस्कस करेंगे Differentiation, Dedifferentiation and Redifferentiation. ठीक है, ये टॉपिक थोड़ा समझने वाला है यहाँ पे, और then इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो आपको लर्न करना होगा। ठीक है, अ, वैसे तो आपने Plant Growth and Development में लास्ट वीडियो सेशन में growth rate and conditions for growth आपने पढ़ लिया था। ठीक है, और आज के वीडियो सेशन में Differentiation, Dedifferentiation और Redifferentiation ये आप पढ़ने वाले हैं। और प्लांट का जब ग्रोथ होता है तो प्लांट में आपको पता है कि थ्रू आउट लाइफ जो है ग्रोथ होता है, और as per requirement of plant different type की वहाँ पे चेंजेस आते हैं, डिफरेंट टाइप के वहाँ पे चेंजेस आते हैं, और जिसमें कभी-कभी प्लांट को, प्लांट के टिश्यूज़ को या प्लांट के पर्टिकुलर पार्ट को डिफरेंशिएट करना होता है, कभी-कभी डी डिफरेंशिएट करना होता है और कभी-कभी रीडिफरेंशिएट करना होता है। ठीक है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे ये टर्म मेंशन किया है और ये इम्पॉर्टेंट भी है, और थोड़ा बच्चों को इस टॉपिक में कंफ्यूजन होती है, बट कंफ्यूजन से बचना है आपको। यहाँ पे Differentiation फर्स्ट टर्म है यहाँ पे, और Differentiation में आपको सबसे पहले याद रखना है कि Differentiation में क्या होता है, स्पेशलाइजेशन होता है, मैच्योरिटी होती है। ठीक है, जब आप cell cycle and cell division topic पढ़ते हैं, cell cycle and cell division आपको मैंने साइटोलॉजी वाले पार्ट में बताया था, और वहाँ पे मैंने बताया था कि सेल साइकिल में इंटरफेज स्टेज होता है, ठीक है, एंड एम फेज होता है। ठीक है, ये दो फेज किसके हैं, ये, ये सेल साइकिल के फेजेस हैं। ठीक है, इंटरफेज में मैंने बताया था कि जी वन होता है, एस होता है और जी टू होता है। ठीक है, जी वन के पैरेलल जी नॉट होता है। ठीक है, जिसको बोलते हैं क्या, क्वासिसेंट स्टेज। क्या बोलते हैं, क्वासिसेंट स्टेज। ठीक है, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपको नहीं याद आ रहा है तो आप मेरे वीडियो के प्लेलिस्ट से cell cycle and cell division chapter में आप ये पढ़ सकते हैं टॉपिक, ठीक है। और मैंने वहाँ पे बताया है कि इंटरफेज स्टेज में जी वन सब फेज होता है और जी वन के पैरेलल क्वासिसेंट स्टेज होता है। क्वासिसेंट स्टेज को जी नॉट फेज बोलते हैं। और, और ये जी नॉट फेज में होता क्या है एक्चुअली में, सेल का स्पेशलाइजेशन होता है, ठीक है। सेल का स्पेशलाइजेशन होता है। स्पेशलाइजेशन का मतलब कि सेल्स के अंदर जो यूनिक प्रॉपर्टी होती है वो जी नॉट फेज में गेन होता है और उस टाइम पे जी नॉट फेज के टाइम पे सेल डिवाइड नहीं करते हैं, ठीक है। ध्यान देना होगा, जी नॉट फेज में जब सेल इंटर कर जाता है तो इंटर करने के बाद वहाँ पे स्पेशलाइजेशन होता है, वहाँ पे डिवीज़न नहीं होता है, ठीक है। यहीं से आपको स्टोरी को स्टार्ट करना होगा और तभी ये टॉपिक समझ में आएगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं Differentiation हेडिंग में it refer to permanent qualitative change in structure, chemistry and physiology of cell wall and protoplasm of cells, tissue, organ, ठीक है। मतलब यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि परमानेंटली जो है क्वालिटेटिव चेंज आता है स्ट्रक्चर लेवल पे, केमिस्ट्री लेवल पे, फिजियोलॉजी लेवल पे, और ये चेंज किसमें आता है, सेल वॉल में आता है, प्रोटोप्लाज्म में आता है। प्रोटोप्लाज्म और सेल वॉल किसकी बात कर रहा है ये, मतलब ये चीज़ कहाँ पे डिस्कस कर रहा है, ये सेल के अंदर डिस्कस कर रहा है, ये टिश्यू के अंदर डिस्कस कर रहा है और ऑर्गन के लेवल पे डिस्कस कर रहा है, ठीक है। मैं एक बार फिर से बता दूं कि जब Differentiation होता है तो परमानेंट क्वालिटेटिव चेंज होता है स्ट्रक्चरल लेवल पे, केमिस्ट्री लेवल पे, फिजियोलॉजी लेवल पे, ठीक है। और ये स्ट्रक्चर, केमिस्ट्री और फिजियोलॉजी कहाँ पे हो रहा है, ये सेल वॉल में हो रहा है और प्रोटोप्लाज्म में हो रहा है, ठीक है। और आप सबको पता है कि सेल वॉल और प्रोटोप्लाज्म कहाँ होते हैं, सेल्स के अंदर होते हैं, ठीक है। और सेल्स कहाँ होते हैं, टिश्यूज़ के कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। और टिश्यूज़ जो है वो ऑर्गन के कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। ऐसा Differentiation होगा। देन नेक्स्ट लाइन है आपका, it occurs by activation और रिप्रेशन ऑफ सम जीन्स, ठीक है। ये जो भी क्वालिटेटिव चेंज हो रहा है स्ट्रक्चर, केमिस्ट्री और फिजियोलॉजी लेवल पे, वो क्यों हो रहा है, वो जीन लेवल पे, ठीक है, मतलब कि जेनेटिक मटेरियल के लेवल पे या तो कोई जीन यहाँ पे एक्टिवेट हो रहा है या तो रिप्रेस हो रहा है, ठीक है। जीन लेवल पे एक्टिवेशन या रिप्रेशन होता है तब इस टाइप के चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है।
देन एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं Differentiation का। For example to form a tracheary elements the cells could lose their protoplasm, they also develop a very strong elastic lignocellulosic secondary cell wall to carry water to long distance even under extreme tension. ठीक है, यहाँ पे ये बता रहा है कि ट्रैकरी एलिमेंट्स होते हैं। आपने पढ़ा होगा जाइलम, ठीक है, जाइलम आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा और आपको वहाँ पे बताया गया होगा कि जाइलम जो है वाटर और मिनरल को कंडक्ट करते हैं, ठीक है, और जाइलम के अंदर ट्रैकिड्स और वेसल्स होते हैं, ठीक है। अगर नहीं पता है आपको तो जाइलम में मैं बता दूं कि वहाँ पे फोर सेल्स होते हैं जिसमें से ट्रैकिड्स और वेसल्स को यहाँ पे डिस्कस करना है, ठीक है। जो वहाँ पे टोटल फोर सेल्स हैं वो क्या है, जाइलम फाइबर है, जाइलम पैरेन्काइमा है, ट्रैकिड्स है और वेसल्स हैं, ठीक है। यहाँ पे ट्रैकिड्स और वेसल्स को डिस्कस करना है, मैंने यहाँ पे ऊपर मेंशन कर रखा है, आप देखो यहाँ पे ये ट्रैकिड्स और वेसल्स है और इन दोनों को हम कलेक्टिवली क्या बोलते हैं, ट्रैकरी एलिमेंट्स बोलते हैं। ट्रैकिड्स और वेसल्स को कलेक्टिवली हम क्या बोलते हैं, ट्रैकरी एलिमेंट्स बोलते हैं। और ट्रैकिड्स और वेसल्स है कहाँ पे, ये जाइलम में है, ठीक है। और जाइलम में या आप ऐसे बोल सकते हैं ट्रैकिड्स और वेसल्स में जो है प्रोटोप्लाज्म लॉस हो जाता है और लॉस होने के बाद एक नया स्पेशलाइजेशन होता है। वो स्पेशलाइजेशन क्या है, वो वाटर और मिनरल्स का कंडक्शन है एरियल पार्ट में, ठीक है ना। रूट से एरियल पार्ट में वाटर और मिनरल्स को ट्रैकरी एलिमेंट्स ट्रांसपोर्ट करते हैं, बट ट्रांसपोर्ट करने से पहले क्या करना है, प्रोटोप्लाज्म का लॉस करना है, ठीक है। जो भी साइटोप्लाज्म है या उसके अंदर जो सेल ऑर्गेनल्स होते हैं उनको क्या करना है, उनको लॉस कर देना है। जब लॉस कर देगा तो सेल्स इम्पटी हो जाएगा, सेल्स इम्पटी हो जाएगा तो वो सेल जो है वाटर और मिनरल्स को ज़्यादा से ज़्यादा कैरी करेगा, वाटर और मिनरल्स को ज़्यादा से ज़्यादा वो कैरी करेगा, ठीक है। और जब प्रोटोप्लाज्म लॉस होगा उसके बाद से उसमें और भी स्पेशलिटी हो जाती है, जैसे कि very strong elastic lignocellulosic secondary cell wall develop हो जाता है, ठीक है। जो सेल वॉल होता है वो सेकेंडरी सेल वॉल हो जाता है। मैंने बताया है कि कोई भी सेल जब मेच्योर होता है तो उसमें सेकेंडरी सेल वॉल का फॉर्मेशन हो जाता है और सेकेंडरी सेल वॉल में लिग्निन आ जाता है और सेलुलोज तो ऑलरेडी था ही, ठीक है। देन वो इलास्टिक भी हो जाता है और स्ट्रांग भी हो जाता है, ठीक है। तो ये जो भी एबिलिटी आ जा रही है, ठीक है, कौन कौन सी एबिलिटी, लॉस ऑफ प्रोटोप्लाज्म और स्ट्रांग होना, इलास्टिक होना, लिग्नोसेलुलोजिक सेकेंडरी सेल वॉल का डेवलपमेंट होना, ये सब जब हो जाएगा तो क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा वो वाटर को कैरी करेगा और लॉन्ग डिस्टेंस तक वो ट्रांसपोर्ट करेगा वाटर और मिनरल्स को, ठीक है ना, इवन अंडर एक्सट्रीम टेंशन।
तो ये आपका यहाँ पे आपने पढ़ा क्या Differentiation, और Differentiation में आपने ये देखा कि परमानेंट क्वालिटेटिव चेंज हो रहा है स्ट्रक्चर लेवल पे, केमिस्ट्री लेवल पे, फिजियोलॉजी लेवल पे, सेल वॉल और प्रोटोप्लाज्म लेवल पे, ये सारे चेंजेस आ रहे हैं। और ये सब चेंजेस जीन लेवल पे हो रहे हैं। जीन अगर एक्टिवेट या सप्रेस हो जाता है तो इस टाइप के चेंजेस आते हैं, जिसका मैंने एग्जाम्पल यहाँ पे क्या बताया, ट्रैकरी एलिमेंट्स बताया। और ट्रैकरी एलिमेंट्स है कहाँ पे, ये जाइलम में है। और ट्रैकरी एलिमेंट्स एक्चुअली में होते क्या हैं, ये जाइलम के दो कंपोनेंट हैं, ट्रैकेट्स एंड वेसल्स, ठीक है। और ये स्पेशलाइज्ड हो रहे हैं किसके लिए, मिनरल्स और वाटर के ट्रांसपोर्ट के लिए, ठीक है। और आपने यहाँ पे देखा कि कहीं पे भी डिवीजन का डिस्कस नहीं किया गया है, यहाँ पे ओनली जो है चेंजेस की बात की गई है, ठीक है, स्ट्रक्चर लेवल पे, केमिस्ट्री लेवल पे, फिजियोलॉजी लेवल पे, और जिसका एग्जांपल आपने ट्रैकरी एलिमेंट्स में देखा, ठीक है। यहाँ पे डिवीजन डिस्कस नहीं किया गया, यहाँ सेल डिवाइड नहीं होंगे, ठीक है। और यही स्पेशलिटी है Differentiation का, ठीक है। Differentiation जब होता है किसी भी प्लांट के पार्ट में तो इसी टाइप के फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब मैं आपको एक फ्लो चार्ट दिखाने जा रहा हूं, ठीक है। आप देखो इस फ्लो चार्ट को। इस फ्लो चार्ट में आप देख रहे हो कि एम्ब्रियो से स्टार्टिंग हुआ फ्लो चार्ट, और एम्ब्रियो में क्या हो रहा है, सेल Differentiation हो रहा है। देन उसके बाद से क्या बन रहा है, प्रो मेरिस्टम बन रहा है, ठीक है। फिर से क्या हो रहा है, सेल डिवाइड कर रहा है, और सेल डिवाइड करने के बाद से क्या बन रहा है, प्राइमरी मेरिस्टम बन रहा है। क्या बन रहा है, प्राइमरी मेरिस्टम, ठीक है। उसके बाद से आप देख रहे हो यहाँ पे अगेन क्या हो रहा है, loss, loss power of division, मतलब यहाँ पे डिवीजन का पावर फिर से लॉस होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे ऊपर वाले स्टेप में सेल डिवाइड हो रहा था, बट नीचे वाले स्टेप में आप देख रहे हैं कि डिवीजन की एबिलिटी लॉस हो रही थी, ठीक है। जब सेल में Differentiation तभी होगा जब सेल जो है, सेल की डिवीजन करने की एबिलिटी लॉस कर जाती है, तभी उसमें Differentiation होता है, ठीक है। तो ये आपका मैंने एक फ्लो चार्ट का एक स्टेप बताया जिससे आपको ये समझ में आएगा कि कैसे सेल डिफरेंशिएट होते हैं। इवन यही जो टिश्यू है यहाँ पे, या टिश्यू के जो सेल्स हैं, ये अगेन जो है इनके अंदर रीगेन पावर ऑफ डिवीजन आ जाएगा, मतलब कि इसके अंदर अगेन डिवीजन करने की कैपेबिलिटी आ जाएगी, ठीक है। बट वो जो कंडीशन होता है उसको बोलते हैं Dedifferentiation. क्या बोलते हैं उसको, Dedifferentiation. जब डिवीजन की कैपेबिलिटी लॉस हो जाती है तो Differentiation होता है, और अगर रीगेन हो जाएगा तो उसको क्या बोलेंगे हम, Dedifferentiation बोलेंगे, ठीक है। ध्यान देना होगा, Dedifferentiation का मतलब होता है कि Differentiation नहीं होना है, ठीक है, Differentiation नहीं होना, उसी को हम क्या बोलेंगे, Dedifferentiation बोलेंगे, ठीक है। और देन वही डी डिफरेंशिएटेड टिश्यू या ऑर्गन जो है अगेन डिफरेंशिएट करने लगे तो वो क्या हो जाएगा, Redifferentiation हो जाएगा। क्या हो जाएगा, Redifferentiation, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे अगेन लिखा है क्या, लॉसेस और loss of power of division. तो यहाँ पे आपको ये देखने को मिल रहा कि अगेन इसके अंदर लॉस हो जा रही है डिवीजन करने की एबिलिटी। तो ये जो टिश्यू बनेगा, ठीक है, ये जो टिश्यू बनेगा ये कैसा होगा, रीडिफरेंशिएटेड होगा। कैसा होगा ये, रीडिफरेंशिएटेड, ठीक है। तो यहाँ पे आप टर्म्स को सही से यूज करके आप समझा सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ बोल सकते हैं कि Differentiation हो रहा है जहाँ पे सेल की डिवीजन करने की एबिलिटी लॉस हो रही है। यहाँ पे क्या हो रहा है आपका, Dedifferentiation हो रहा है, यहाँ पे Dedifferentiation हो रहा है और यहाँ पे Redifferentiation हो रहा है। क्या हो रहा है, Redifferentiation हो रहा है, ठीक है। तो ये स्टेप आपको पता होना चाहिए अच्छे से, ठीक है। अगर आपको कुछ नहीं पता है तो यहाँ से और यहाँ तक का फ्लो चार्ट आपको पता होना चाहिए और इसी फ्लो चार्ट से आप आगे का जो टॉपिक है समझने वाले हैं। हम, मैंने अभी, अ, मैंने अभी Differentiation तो समझा दिया आपको, ठीक है, और Dedifferentiation यहाँ मैंने आपको बताया, बट अभी बुक की जो लाइन है, एनसीईआरटी की लाइन है, वहाँ पे मैं आऊँगा और वहाँ पर भी Dedifferentiation को समझाने की कोशिश करूँगा। और देन सिमिलरली Redifferentiation भी मैंने यहाँ पे बता दिया है, और बट मैंने आपको बुक से नहीं बताया है, ठीक है, बुक की जो लाइन है एनसीईआरटी की वो नहीं बताया, तो मैं अभी जस्ट बताने वाला हूँ। Dedifferentiation और Redifferentiation ये दोनों टॉपिक अभी आपको बताऊंगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं Dedifferentiation में it is the process of despecialization, मतलब जो ऊपर स्पेशलाइजेशन हुआ था Differentiation में वो यहाँ पे अपोजिट हो जा रहा है, मतलब उसका रिवर्स हो जा रहा है, और यहाँ पे क्या हो रहा है, डी स्पेशलाइजेशन हो रहा है, ठीक है, despecialization of differentiated living cells so that they regain the capacity to divide and form new cells. तो मैंने अभी जस्ट बताया आपको यहाँ पे फ्लो चार्ट में कि जो ये प्राइमरी परमानेंट टिश्यू है ये रीगेन कर लेता है पावर ऑफ डिवीजन का। तो ऐसे टिश्यूज को हम क्या बोलेंगे, Dedifferentiated टिश्यू बोलेंगे। क्या बोलेंगे, Dedifferentiated टिश्यू। और यही चीज यहाँ पे मैंने आपको बताया कि regain the capacity to divide and form new cells, ठीक है।
ये आपका सफिशियंट है। और देन इसके बाद से आपको करना क्या है, एग्जाम्पल्स को लर्न करना है, ठीक है। एग्जाम्पल्स में आप देख सकते हैं a dedifferentiated tissue can act as a meristem, ठीक है। एग्जाम्पल में interfascicular vascular cambium, cork cambium and wound cambium, ठीक है। ये जो कैम्बियम है, ठीक है, ये आपको डिफरेंट टाइप को देखने को मिल रहा है और ये एग्जाम्पल है डी डिफरेंशिएटेड टिश्यूज को के, ठीक है। इसको आप एज इट इज लर्न कर लेंगे, इसको एज इट इज आप लर्न करेंगे। देन नेक्स्ट लाइन देखते हैं, in culture experiments parenchyma cells dedifferentiate to produce mass of dividing cells called callus, ठीक है। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि <clears throat> ऊपर वाले एग्जाम्पल्स में तो वो नेचुरली एग्जाम्पल्स हैं, ये नेचुरल आपको प्लांट्स में मिलेंगे, ठीक है। बट ये जो यहाँ पे मेंशन है इन कल्चर एक्सपेरिमेंट, तो ये लेबोरेटरी कंडीशन में एग्जाम्पल बता रहा है, ठीक है। लेबोरेटरी कंडीशंस में जब हम पैरेन्काइमेटस सेल्स ले लेते हैं और उसमें डी डिफरेंशिएशन कराते हैं तो क्या मिलता है, कैलस मिलता है। क्या मिलता है, कैलस मिलता है। और कैलस क्या होता है, मास ऑफ डिवाइडिंग सेल्स होता है। क्या होता है, मास ऑफ डिवाइडिंग सेल्स होता है, ठीक है। तो ये टॉपिक आपका सेकेंड टॉपिक फिनिश हो गया। देन इसके बाद से डिस्कस करेंगे रीडिफरेंशिएशन। और रीडिफरेंशिएशन में आपको मैं बता दूं कि Differentiation में जो भी चीजें होती हैं वो Redifferentiation में भी सेम होगा, बट ये दोबारा हो रहा है, दैट्स वाई इसको हम क्या बोल रहे हैं, Redifferentiation बोल रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप देखो यहाँ पे स्ट्रक्चरल, केमिकल, फिजियोलॉजिकल, ठीक है। आपने ये चीज आपने यहाँ पे भी देखा था, स्ट्रक्चरल, केमिकल एंड फिजियोलॉजिकल, ठीक है। तो ये चीजें यहाँ पे भी आप अंडरलाइन कर सकते हैं, structural, chemical, physiological specialization of cells derived from dedifferentiated meristem, ठीक है। ये कब हो रहा है, ये डी डिफरेंशिएटेड टिश्यूज में हो रहा है, ठीक है। क्या हो रहा है, स्ट्रक्चरल, केमिकल और फिजियोलॉजिकल चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। केमिकल, स्ट्रक्चरल और फिजियोलॉजिकल चेंजेस आ रहे हैं, जिसके वजह से डी डिफरेंशिएटेड टिश्यूज जो है रीडिफरेंशिएटेड में कन्वर्ट हो जा रहे हैं, ठीक है ना। आप देख सकते हैं यहाँ पे specialization of cells derived from the dedifferentiated meristematic cells is called redifferentiation, ठीक है ना। आप लाइंस को ध्यान दीजिए, ठीक है। प्रोसेस जो है सेम हो रहा है जैसा कि Differentiation में हो रहा था, ठीक है, बट यहाँ पे आफ्टर Differentiation के बाद हो रहा है, इसलिए यहाँ पे Redifferentiation. जब ये प्रोसेस होते हैं तीनों तो ये सीक्वेंस वाइज, पहले Differentiation होता है, देन डी Differentiation होता है और देन Redifferentiation होता है। मैंने यहाँ पे आपको बता रखा था, देखिए पहले Differentiation हो रहा है, फिर डी Differentiation हो रहा है, फिर Redifferentiation हो रहा है। तो ये जो Differentiation है ये सेकेंड टाइम हो रहा है, दैट्स वाई इसका नेम क्या है, Redifferentiation है।
ठीक है, आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे क्या मेंशन है। It is similar to differentiation of cells, ये ऑलरेडी मेंशन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। And tissues form by the primary meristem, form by the primary meristem, अभी मैंने फ्लो चार्ट में आपको दिखाया। Secondary phloem, secondary xylem, cork, secondary cortex are some of tissue formed through redifferentiation. तो ये आपका एग्जाम्पल हो गया जिसको आप लर्न करेंगे। ठीक है, तो ये जो भी आपका ये टॉपिक में एक्सप्लेनेशन था, इसका बस आप ध्यान देंगे कि चेंज क्या हो रहा है और सीक्वेंस क्या है। सीक्वेंस आपका यही है, आप देख सकते हैं प्राइमरी मेरिस्टम से कन्वर्ट हो रहा है प्राइमरी परमानेंट टिश्यूज में, और यहाँ पे स्टेप क्या हो रहा है Differentiation, और यहाँ पे डिवीजन की एबिलिटी लॉस हो रही है। देन प्राइमरी परमानेंट टिश्यूज से वो कन्वर्ट हो रहा है सेकेंडरी मेरिस्टम में, और यहाँ पे डिवीजन की एबिलिटी रीगेन हो रही है, और यहाँ पे क्या हो रहा है Dedifferentiation हो रहा है। देन सेकेंडरी मेरिस्टम कन्वर्ट हो रहा है सेकेंडरी परमानेंट टिश्यूज में, तो यहाँ क्या हो रहा है Redifferentiation हो रहा है, और यहाँ पे डिवीजन की एबिलिटी लॉस हो रही है। ठीक है, तो ये जो भी आपके स्टेप्स है इसको ध्यान देंगे, और ध्यान देने के बाद से ये सारे जो स्टेटमेंट दिए गए हैं इसको आप एक बार रीड कर लेंगे, टॉपिक आपका प्रिपेयर हो जाएगा, और एग्जाम्पल्स तो आपको लर्न करने ही पड़ेंगे। ठीक है, देन इसके बाद से लास्ट पैराग्राफ है, इसको देखते हैं। The same apical meristem cells give rise to difference, different type of cells, xylem, phloem, parenchyma, sclerenchyma, fibres, collenchyma, ETC. ठीक है, मतलब कि इसके अलावा भी बहुत सारे हैं। The reason for the formation of different type of cells and tissue from the same type of meristematic, ये एक तरीके से मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज का क्या है, कमिटमेंट है, डिटर्मिनेशन है। ठीक है, जो डिफरेंट टाइप के सेल्स और टिश्यूज बना रहे हैं। It is generally due to location and reception of particular signals. ठीक है, हमारे, अ, जो प्लांट सेल्स, प्लांट सेल्स में उनके लोकेशंस पे या उनके जो है सिग्नल्स के, अ, रिसीव करने के बिहाफ पर ये सारे चेंजेस होते हैं। ठीक है, प्लांट्स में भी मैसेजेस आते हैं ना, सिग्नल्स आते हैं, ठीक है, और वहाँ पे भी लोकेशंस, डिफरेंट लोकेशंस होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग जो है मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज जो है वो डिटरमाइन होते हैं कि हमको करना क्या है। ठीक है ना, हमको करना क्या है। एग्जाम्पल्स में आप देख सकते हैं, example cells distal to root apical meristem, तो यहाँ डिस्टल क्या है, पोजीशन है from root cap, while periphery, periphery they form epiblema followed by cortex, epidermis, pericycle, vascular tissues. ठीक है, तो ये जो भी मैंने आपको यहाँ पे बताया, ये एग्जाम्पल्स बताया, ठीक है ना, ऊपर वाले स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल्स बताया। आप इस एग्जाम्पल्स को लर्न कर लीजिए। ठीक है, एपिब्लेमा एक्चुअली क्या है, ये रूट का आउटर मोस्ट लेयर है, जैसे कि एपिडर्मिस होता है वैसे एपिब्लेमा होता है, और एपिब्लेमा के जस्ट नीचे कॉर्टेक्स होता है, कॉर्टेक्स के नीचे एंडोडर्मिस होते हैं, देन पेरिसाइकिल होता है, देन वेस्कुलर टिश्यू होते हैं। और ये जो आपको दिख रहा है, ठीक है ना, नेम, ये आपको जब मैं प्लांट की एनाटॉमी बताऊंगा तो वहां पे आपको समझ में आ जाएगा। रफली मैं बता देता हूं एक बार आपको, जैसे किसी भी प्लांट का रूट अगर कट करेंगे तो आउटर मोस्ट जो लेयर होगा वो होगा इपीब्लेमा। क्या होगा ये? इपीब्लेमा होगा, ठीक है। देन आपका होगा सेकेंड आउटर मोस्ट, वो होगा cortex. Then third outer most होगा एंडोडर्मिस, क्या होगा? एंडोडर्मिस। देन और अंदर जाएंगे तो पेरिसाइकिल मिलेगा, और सेंटर में चले जाएंगे तो आपको मिल जाएगा वेस्कुलर टिश्यू मिल जाएगा। क्या मिलेगा आपको? वेस्कुलर टिश्यू मिल जाएगा। तो ये सारे के सारे पार्ट्स जो हैं ये आपको रूट के जब एनाटॉमी पढ़ेंगे तो वहां पे आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका डिफरेंशिएशन, Dedifferentiation और Redifferentiation टॉपिक फिनिश हो गया। ओके, देन इसके बाद से डिस्कस करते हैं next topic, development as per NCERT.